हाई, मैं मम्बूज रिंजन जहा, वेलकम तू आल आफ यू आवर यूट्यूब चैनल इंग्लिश आउल आज हम लोग कोडिंग के टाइप 2 को डिस्कस करने वाले हैं लास्ट वीडियो में मैंने पोजिशनल चैन्जिंग से रिलेटे क्योप्संस करा था आज जो क्योसंस हम लोग को दिखने हैं, वो क्योसंस होगा अल्फाबेटिकल चैन्जिंग से रिलेटेट, अगर आप different competitive examinations की बात करते हैं, तो एक यार दो क्योसंस आपके अल्फाबेटिकल चैन्जिंग से ज़रूर होता हैं, ठीक है, तो अब कॉमसाब्स को समझ लेएं कि अल्फाबेटिकल चैन्जिंग से रिलेटेट क्योसंस के स्टाइप्स के होते हैं, उसके solutions को हम कैसे करें, तो सबसे पहला काम जो करना है आपको क्योसंस को दिखने हैं, क्योसंस में दिखो आप कि अल्फाबेटिकल चैन्जिंग से रिलेटेट जो भी क्योसंस आएगा, उ और उसी को different way में question words में लिठा होगा अब आपको logic धूढने हैं कि वो words का formation ऐसा क्यों हुआ और जो logic आपने find out करा आपको वही logic question words में apply करने हैं इसके सिवाया आपको कुछ भी नहीं करना अब alphabetical changing के types बहुत सारी होतकते हैं अब सबसे पहले मुझे बताओ कि alphabetical changing से related जो क्योंस आता है इसमें English words use होते हैं तो किसी भी words में total number of alphabet दो ही conditions है total number of alphabet के होनी का पहला या तो total number of alphabet even में हो सकता है और दूसरा कि total number of alphabet odd में हो सकता है अब even number of alphabet है तो वो two halves में divisible होगा words को हम two halves में break कर सकते हैं आसान बनाने के लिए conditions को आसान करने के odd number of alphabet वाले हैं words तो उसमें two halves में break करेंगे और एक central element हम रहने देंगे और तमाम questions को उन लोग discuss करेंगे तो सबसे पहले alphabetical changing से related मैं questions यहां पर discuss कर रहा हूँ type alphabetical changing है एक question मैंने यहां दे रखा है इन्हें certain code mistaken is written as s-r-h-l-o-s-l-b then how is grounded written in that code questions को मैं हिंडी में भी बता रहता हूँ कि format यही होगा format इसमें change नहीं होगा 40-40 case type में format constant होगा तो हिंडी में यही प्रश्ण किस प्रकार से एक निश्यत कूट भाशा में अगर मिस्टेकन को s-r-h-l-o-f-l-b लिखा जाता है तो उसी कूट भाशा में grounded को क्या लिखा जाएगा बहुत ही आसान ज्योस्तन से देखते हैं हम लोग इसका solutions में क्या दखने है अब सबसे पहले आप लिख लो कि words हैं आपके पास mistaken यहाँ पे आप देखू कि इस mistaken words में total number of alphabet कितने हैं पहला काम लिखा तो total number of alphabet है एच और एच even number है तो two halves में यह divisable होगा आप इसे कैसे लिख सकते हो यह M-I-S-T और A-K-E-N आपने इसको two halves में divide करा अब यह क्या आएगा यहाँ पे यह क्या बना रहा है यह बना रहा है S-R-H-L और O-F-L-B अब आपको देखने हैं कि M-I-S-T कैसे S-R-H-L बनता है और A-K-E-N कैसे O-F-L-B बनता है यह आपको logic घूने और जो भी आपने logic यहाँ find out करा उस logic को आप question words में grounded में apply करने हैं और answer तक होच जाना है अब logic अब लोग देखते हैं यहाँ पे T-H-T में अगर minus 1 करते हैं तो क्या आएगा S नाएगा S में minus 1 करते हैं तो क्या आएगा A-I में minus 1 करते हैं तो क्या आएगा S और M ते अगर minus 1 करते हैं तो क्या आएगा L अब आपके पास second half है second half के alphabets को देखते हैं यहाँ पे क्या है again A, K, E और M तो यहाँ N plus 1 करते हैं यह क्या आता है O E plus 1 F K plus 1 L और A plus 1 B The logic is very clear बहुत आसान logic है कि माइस्ट में जो भी alphabets है first half के last alphabets से हम लोग 1 subtract करते हैं in each and every alphabets तो T minus 1 S minus 1 R I minus 1 H और M minus 1 L इसके आगी है again A, K, E, N N plus 1 O E plus 1 F K plus 1 L और A plus 1 B अब आपने logic देखा कि first half के जो alphabets है last say हम लोग 1 subtract करते हैं और second half के जो alphabets है वहाँ हम 1 addition करते हैं same logic अगर हम यहाँ पे grounded में put up करें तो वह किस type से आएगा G, R, O, U N, D, E, D चीकें अब grounded के first half के alphabets क्या है G, R, O, U तो U में माइनस 1 करते हैं क्या जाएगा T O में माइनस 1 करते हैं क्या जाएगा N R में माइनस 1 करते हैं क्या जाएगा Q और G में माइनस 1 करते हैं क्या जाएगा F तो क्या बन रहा है यहाँ पे T, N, Q, F Second half के जो words के alphabet हैं यहाँ पे हमको दिख रहा है कि second half में हम plus 1 करते हैं तो D plus 1 E E plus 1 F D plus 1 E और N plus 1 O तो word grounded क्या बन रहा है T, N, Q, F E, F, E, O अब क्यों सनकों फिर से हम लोगे repeat करता हूं ना logic को यहाँ पे mistaken है M, I, S, T और यह mistaken बन रहा है S, R, H, L, O, F, L, B तो यहाँ T minus 1 करा S आ गया S minus 1 R I minus 1 H और M minus 1 L second half में जो conditions है second half में again है यहाँ पे N plus 1 O E plus 1 F K plus 1 L और A plus 1 B same logic हम यहाँ पे grounded में हमने put up करा U minus 1 T O minus 1 N R minus 1 Q और G minus 1 F हो गए और second half में N, D, E, D है तो D plus 1 E, E plus 1 F, D plus 1 E, or N plus 1 O तो grounded क्या बढ़ रहा है T and Q S E F, E O Is it clear? मैंने ख्याल से आप सबों को समझ में आए होगा चीक है इसमें बहुत सारे questions हैं बहुत सारे questions हम लोगो देखने हैं slowly हम लोग इसमें बहुत सारे questions को मैं mix up करूंगा concepts के साम हम लोग देखेंगे different different questions चीक है इस वीडियो के लिए एक नाई टाक चू आल अगया